नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से one tucks blouse cutting and stitching. तो देखिए यहाँ पे हम तैंतीस साइज का ब्लाउज बनाएंगे और इसकी जो पीछे की लंबाई है वो हमारी बारह इंच की है। तो सबसे पहले हम अस्तर की कटिंग करेंगे, उसके बाद जो हमारा कपड़ा है उसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए यहाँ पे देखिए कपड़ा है वो इस तरीके से है, ये यहाँ पे बॉर्डर बना हुआ है, यहाँ पे ये दोनों साइड बाजू पे आ जाएगा बॉर्डर और इसको हमें निकालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये इस तरीके से है, इसमें ही लगा हुआ है और ये डिजाइन देखिए इस तरीके से इसमें सिली हुई है। तो ये पूरा बॉर्डर है, तो अच्छे से इसमें से बाजू भी आ जाएगी। तो सबसे पहले हम अस्तर की कटिंग कर लें और इसको बनाना भी बहुत सरल है, लेकिन इसको अच्छे से बनाएंगे ना जब ये फिट आएगा। अपनी जो चेस्ट है वो लेनी है, तो जैसे हमारी तैंतीस चेस्ट है तो यहाँ पे आएगा साढ़े सोलह इंच, तो ये हमारा फिटिंग का निशान हो गया। इसके बाद तीन इंच हम यहाँ पे सिलाई के लिए लेंगे। यहाँ पे सिलाई के लिए हमने तीन इंच लिया। अब देखिए किसी ने बोला मेरे जो पल्लर हैं आगे और पीछे के छोटे हो जाते हैं, तो आप यहाँ पे जब गुंजाइश तीन इंच की लेते तो उसके लिए आप चार इंच की लो, क्योंकि आप पे नाप लेना नहीं आता है और नाप लेने का जो सही तरीका है वो भी मैंने बताया। तो प्लीज चैनल में देखा करें, सारी वीडियो देखें, उससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा कि नाप कैसे लिया जाता है, फिटिंग की सिलाई कैसे लगाई जाती है। तो देखिए जितना आप देखेंगे उतना ही आप सीखेंगे। यहाँ पे जो कपड़ा बचेगा इसमें से हम बाजू निकालेंगे। इसके बाद देखिए हमें कपड़े को इस तरीके से छोटा बड़ा करना है, इस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए हमें जैसे हमारी लंबाई है बारह इंच की, तो हम यहाँ पे तेरह इंच लेंगे लंबाई में कपड़े को। और ये One Tucks Blouse है ना, तो हमें दोनों पल्लर बराबर ही लेनी है। इसमें हम एक ही टक्स डालेंगे। इसको बनाना बहुत सरल है, दोनों पल्लर हमारे लंबाई में बराबर है, चौड़ाई में भी बराबर है। अब हम यहाँ पे जैसे डीप गला बना रहे हैं तो शोल्डर लेंगे पाँच इंच, पाँच इंच शोल्डर लेंगे। आरोमल लेंगे वो लेंगे साढ़े पाँच इंच, क्योंकि ये तैंतीस साइज का है। इस तरीके से यहाँ पे गोलाई, यहाँ पे हम इसको बराबर कर लें। इसमें जो कपड़ा है, देखिए किसी ने कमेंट किया है कि अच्छे से धीरे से धीरे धीरे सिखाइए, तो देखिए वीडियो को बार बार देखें ना तो आपके अच्छे से समझ में आएगा। एक बार देखेंगे तो आपको समझ में नहीं आ रहा, तो फिर दोबारा से क्लिक करके दोबारा से देखें। तो यहाँ पे हम पीछे का पल्ला निकाल लेंगे। मैं तो बहुत अच्छे से आपको सिखाने की कोशिश करती हूँ, फिर भी किसी ने कमेंट की कि थोड़ा धीरे सिखाइए, आराम से सिखाइए। तो देखिए मैं तो यहाँ पे आपको बहुत अच्छे से सिखाती हूँ, तो आप उस वीडियो को बार बार देखें तो आपके अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ पे आरुमल की कटिंग करना बहुत ज़रूरी है। अब गले की चौड़ाई हमें ढाई इंच की लेनी है। और हाँ, किसी ने कमेंट करके पूछा है कि गले की जो चौड़ाई है वो हमें ढाई इंच की लेनी है। हाँ, हर साइज के ब्लाउज में आपको ढाई इंच की लेनी है, चाहे चेस्ट चालीस हो या कितनी भी हो, बत्तीस हो, ढाई इंच की चौड़ाई, दो इंच की चौड़ाई। अगर आप नहीं है तो दो इंच की चौड़ाई भी ले सकते हैं। और यहाँ पे हम गले की लंबाई छः इंच की रखेंगे, अगर आप चाहें तो सात इंच का भी रख सकते हैं। ये गला हो गया। अब यहाँ पे हम टक्स का निशान लगाएंगे, तो यहाँ पे हम टक्स का नौ इंच पे निशान लगा लेंगे। अब जो हमारा फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे, तो सवा आठ इंच हम यहाँ पे अपना फिटिंग का कपड़ा निकालेंगे और सवा आठ इंच का हम यहाँ पे आधा करेंगे। तो आप देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ऐसे करके फिटिंग का निशान लगाना है। अगर आप चाहें तो आठ इंच पे भी निशान लगा सकते हैं, क्योंकि ये जो चेस्ट है वो तैंतीस चेस्ट है, तो इसमें कुछ आधा इंच आप ज़्यादा कर सकते हैं, कम ना करें। जो मैंने यहाँ पे गुंजाइश ली है वो ज़्यादा ली है, लेकिन जब हम यहाँ पे प्लेट का निशान लगाएंगे तो हम यहाँ पे आठ इंच का भी फिटिंग का निशान लगा सकते हैं। उसके बाद जब हम सिलाई लगाएंगे तो आधा इंच छोड़ के सिलाई लगाएंगे, क्योंकि ये प्लेट है वो मेन प्लेट है, वो हमारे बीच में आनी चाहिए। अगर हमारी प्लेट इधर की साइड जाएगी तो हमारा पूरा ब्लाउज खराब हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने ऐसे करके अच्छा सा पप आ जाए ऐसे प्लेट डालनी है। बाकी इसमें कुछ नहीं है, बस गले की कटिंग और आरुमल की कटिंग करना है कि झोल ना आए। यहाँ पे आरुमल काटना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पे जुड़ा हुआ है, इसको अलग कर लेंगे, इसमें बीच में कट लगा देंगे। अब यहाँ पे कपड़ा बचा हुआ है हमारा बाजू के लिए। तो यहाँ पे देखिए जो कपड़े की चौड़ाई है वो पंद्रह इंच की है और लंबाई है वो है छः इंच। तो यहाँ पे हम पाँच इंच की बाजू काटेंगे तो छः इंच बराबर है। इसको हमें ऐसे करके रखना है। तो चौड़ाई हम अठारह इंच की लेंगे, नौ इंच लेना है हमें इस तरीके से। तो जब हम इसको जोड़ेंगे तो बहुत आसानी से जुड़ जाएगी। अब हमें कटिंग का निशान लगाना है, तो हम यहाँ पे लेंगे दो इंच बाजू की कटिंग हमें यहाँ पे। और देखिए मैंने बहुत तरीके बताए हैं, आप यहाँ पे तीन इंच भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे चौड़ाई कितनी है, ढाई इंच की, तो इसको हम एक पट्टी को जोड़ लेंगे ऐसे। यहाँ पे हम इसको जोड़ेंगे। तो ये इसको कैसे जोड़ना है, तो अगर आप पे बाजू की कटिंग और स्टिचिंग नहीं आती है तो प्लीज़ आप चैनल में देख लें, मैंने बहुत आसान और सरल तरीके से बताया है। तो इसको देखिए हमें ऐसे करके जोड़ना है इस तरीके से। जब भी आपका कपड़ा कम हो तो आप इसी तरीके से जोड़ें, इस तरीके से।
अब ये कपड़ा है, कपड़े को हमें रखना है डबल करके। तो देखिए इस तरीके से इसको रख लेंगे। अब इसको हम ऐसे लंबाई में भी काट सकते हैं और ऐसे चौड़ाई में भी काट सकते हैं। तो सबसे पहले हम ऐसा करते हैं, बाजू के लिए कपड़ा निकाल ले रहे हैं बॉर्डर का। तो जितनी हमें बाजू बनानी है ना उतना हम यहाँ पे कटिंग कर लेंगे। पाँच इंच की हमें बाजू बनानी है तो साढ़े पाँच इंच पट्टी को काट लेंगे। फिर चाहे हम कपड़े को कैसे भी काट सकते हैं। अब कपड़े को हम रख लेंगे डबल करके, इस तरीके से डबल कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे हम तुरपाई वाला बनाएंगे ना ब्लाउज, तो नीचे की साइड एक इंच कपड़े को ज़्यादा लेंगे, तुरपाई करेंगे, सिलाई लगा लेंगे नीचे की साइड। तो मैं यहाँ पे तुरपाई करूँगी नीचे की साइड। अब देखिए हमें यहाँ पे गले की चौड़ाई लेनी है, वो ढाई इंच की लेनी है, जैसे आगे के लिए तो पीछे की भी लेंगे। और गले की लंबाई हम यहाँ पे दस इंच की रखेंगे। तो देखिए इसमें हम कोई भी डिजाइन बना सकते हैं। गले को अगर डिजाइनर बनाना चाहें तो कोई भी डिजाइन बना सकते हैं इस तरीके से। तो ये मोटा कपड़ा है तो इसको अंदर ग्राउंड डिजाइन बना लेंगे, फिर इसके ऊपर लेस लगा लेंगे तो अच्छा भी लगेगा। और पीछे की प्लेट हम देखिए यहाँ पे ऐसे करके इस तरीके से डालेंगे। आधा आधा इंच छोड़ के कर लें, आधा इंच सिलाई में चला जाएगा। अब यहाँ पे पीछे का पल्लर हमारा कट गया है, इस तरीके से रखेंगे हम अपना आगे का पल्लर। अब देखिए यहाँ पे भी हम तुरपाई करेंगे तो एक इंच बड़ा ही लेंगे। अभी आगे का हो गया। यहाँ पे बॉर्डर वाला कपड़ा है ना, तो पहले हम यहाँ पे कच्ची करके अस्तर को जोड़ेंगे, फिर बाद में कटिंग करेंगे। तो अब मैं आपको इसके स्टिचिंग बताती हूँ। अब देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसमें हमें प्लेट डालनी है। अब देखिए आगे के पल्लर पे हमने ये सिलाई लगा ली है। अब जो हमारा साड़ी का कपड़ा बड़ा है तो अस्तर के बराबर हम इसकी कटिंग करेंगे। अभी हमारा पीछे का पल्लर है तो इसको भी हम जोड़ेंगे। पहले गले के ऊपर सिलाई लगाएंगे।
अब इसको हम सीधा करेंगे। अब देखिए हमने पूरे पे सिलाई लगा ली है। अब इसमें लेस लगानी है। अब देखिए यहाँ पे हमारा पीछे का गला तैयार है। यहाँ पे डोरी लगा लेंगे। अब पीछे की साइड प्लेटें डालनी है। तो जो ये हमारा निशान है प्लेट का, इसको ऐसे लेना है। यहाँ पे लेंगे हम एक इंच और इसको हमें कम करते हुए उतारना है। अब दूसरी साइड भी इसी तरीके से प्लेट को डालेंगे। अब ये पीछे की साइड हमने दोनों प्लेटें डाल ली हैं। यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे, फिर बाद में हम तुरपाई करेंगे। अब यहाँ पे हमने पीछे का गला तैयार कर लिया है। अब आगे का तैयार करेंगे। यहाँ पे हमें प्लेट डालनी है पहले। यहाँ पे लेंगे हम एक इंच।
इसी तरीके से हम दूसरी साइड प्लेट डालेंगे। देखिए इसी के बराबर हमें पट्टी लेनी है। अब यहाँ पे पट्टी की जो चौड़ाई है वो तीन इंच की है। अब यहाँ पे हमने पट्टी तो लगा ली, अब हमें गले में पट्टी लगानी है। अब देखिए कपड़े को हमें तिरछा करना है। ये हमने एक एक इंच की चौड़ाई ली है पट्टी की। इस तरीके से पट्टी को जोड़ेंगे। अब यहाँ पे हम गले के ऊपर पट्टी को रखेंगे। अब दूसरी साइड भी हमें इसी तरीके से पट्टी को लगाना है। अब इसके बाद यहाँ पे हम आगे का पल्ला जोड़ेंगे ऐसे।
अब आगे का पल्ला जोड़ने के बाद अब हम यहाँ पे फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। तो पहले एक सिंपल सी सिलाई लगानी है हमें एक इंच पे। अब दूसरी साइड भी यही ऐसे ही लगाएंगे, एक एक इंच कपड़े को दबाते हुए, क्योंकि हमें इसमें बाजू भी लगानी है ना। और यहाँ पे हम अंदर की साइड इसको ऐसे दबा के तुरपाई करेंगे या सिलाई भी लगा सकते हैं, कच्ची सिलाई लगा लें इस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये कच्ची सिलाई लगाई है, वो भी दूसरे कलर का धागा है, तो इसको मैं निकाल दूंगी तुरपाई करने के बाद। अब हम ये पट्टी को ऐसे रख के देखेंगे, देखिए इस तरीके से। अब देखिए हमें क्या करना है, ये जो गला है ना इसको अंदर की साइड दबा के हमें इस पे तुरपाई करनी है। अंदर का जो भी कपड़ा है वो काट लेंगे। अगर आप पे गले की पट्टी और पाइपिंग लगाना नहीं आता है तो ऊपर आप आई बटन पे क्लिक करके देख लें, मैंने बहुत ही आसान और सरल तरीके से गले को तैयार करना बताया है। तो इसमें अब रह गया है बाजू लगाना। तो ये बाजू है वो बहुत बॉर्डर वाली है, तो यहाँ पे पहले तो हमें ये मोती को निकालना पड़ेगा, फिर इसको तैयार करना पड़ेगा, बाजू को अस्तर में जोड़ना पड़ेगा। तो अगर आप पे इस तरीके की बाजू नहीं आती है बॉर्डर वाली, चैनल में भी मैंने हर प्रकार की बाजू की कटिंग और स्टिचिंग बताई है। तो मेरे कहने का मतलब तो यही है कि पूरा ब्लाउज तो एकदम सिंपल है स्टिचिंग करना, बस इसमें हमें एक प्लेट डालनी है, फिर बाकी जो फिटिंग की सिलाई है वो लगानी है, फिर कमर नापनी है। मेन चीज है प्लेट डालना। तो जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पे हमें एक इंच लेना है। अगर आप चेस्ट यहाँ पे हैवी है, सीना भारी है, तो आप यहाँ पे डेढ़ इंच भी ले सकते हैं। इसमें अब कुछ नहीं है। और पीछे की साइड हमारी डोरी लगेगी। तो यहाँ पे थोड़ा सा कपड़ा मोटा था ना, तो मैंने इसमें बुकरम नहीं लगाया, ऐसे ही बना लिया और कितना सुंदर गला बना है। तो अगर आप और दूसरे शेप का बनाना चाहें तो चैनल में देख लें, मैंने कई तरह के गले बताए हैं। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी तो प्लीज मेरी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, प्लीज मुझे सपोर्ट करें। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।